आज का टॉपिक है MCD Elections हमने देखा है कि अभी डिल्ली गवर्मेंट और सेंटर गवर्मेंट में एक फिर से टासले स्टार्ट हो गया है और वो MCD Elections को लेके स्टार्ट हुआ है सेंटर गवर्मेंट ने डिल्ली कॉम्मिनिकेशन बजा था अगर हम इस पूरी इशू को देखे तो इसकी स्टार्ट 2012 से स्टार्ट हुआ है 2012 में पहले एक बॉड्य हुआ करती थी MCD की उसको तीन पार्ट में डिवाइट किया गया EDMC, NDMC और SDMC में इस ट्राइफर केशन से प्रॉब्लम यह हुआ कि अगर मैप से देखें तो यह NDMC का इरिया है यह East Municipal Corporation है और यह South Municipal Corporation है अब हमें पता है कि जो Municipal Corporation होते हैं उनमें जो में अर्निंग का जो जरिया होता है वो प्रपर्टी टैक्स होता है अब NDMC में और East Municipal Corporation में जो है वो अनथ्राइज और लोवर टैक्सेशन के टेग्रिस की कॉलोनी चली गई थी अब इससे क्या हुआ कि इस कॉलोनी से जो टैक्स होता है या तो बहुत ही कम मिलता है इसकी वाज़े से जो इनकी अर्निंग केबिल्टी थी नॉर्थ की और इस्ट की वह बहुत ही कम हो गई अब देखें तो 15% जो है इंटर्नल रिवेन्यू का टोटल वो प्रपर्टी टैक्स है सिफ 15% इनकी अर्निंग है NDMC की जार्टी वो प्रपर्टी टैक्स है आप सिफ 15 में आप में डिलीू जीती आप और बिजिपी इंसिडी वो ए इंसीडी में आ गई इश्यू यह है कि MCD इस्टाफ जो है जैसे कि सफाई का इमचारी मेडिकल स्टाफ हेल्ट केर वरकर इनको जो है इनने प्रोटेस्स टार्ट किया क्योंकि एक लिस्ट दौर पंगर्स लेकर आभी तक 50 टाइम जो है वो प्रोटेस्स हो चुका है उसका में रिजियन था सेलरी जो है उन्होंने कहा कि आप गोर्मेंट को जो पैसे देने होते हैं constitutionally जो मतलब जो अब गोर्वान्मेट का उसमें डिले कर रहे हैं वहीं आप गोर्मेंट का कहना है कि यह जो है उसमें बहुती करफशन वहाँ पर चल रहे हैं इसकी वजासे जो है वह अपना पेमिन नहीं कर पा रहे हैं और दूसरा आप गवर्में ने एक और प्रॉलम बताया था कि पैंडमिक की विए से उन्होंने रिवाइज कर दिया था जो ग्रांट उनको देना था कि अगर आप सर्विस नहीं चरा सकते ठैक है अगर में अपने अपने फितल बन कर दी जिया या तो दिली चला लेगी आप इसके जो में पता है ख्रविंडरा है कि आप सम्ने ने या एक आप कोट ने कहा कि आप revenue expenditure कम करो तो आप अपना hospital बन कर दो या hand over कर दो वहीं दिल्ली government को एक observation में दिया था कि आप जो है spending on propaganda to add expenses advertisement पर जाते खर्श करते हो और MCT salary नहीं पा रही है MCT के लोग तो क्या एक criminal offense नहीं है मतलब कि एक criminal नहीं है अब दूसरा solution जो था court में हम देखा कि court में issue भी तक लगातार चली रहा है और उसका कोई problem भी तक मतलब solution नहीं निकला बहुत जागे कोई जो दूसरा solution था वो था कि अपनी earning को बढ़ाते है tax session के दूख हमें पता है कि जो government होती है वो tax session से income अपना लाती है so EDMC ने जो municipal corporation इस्ट वाली उन्होंने प्रपोस किया कि जो professionals होते हैं जैसे कि doctor, lawyer ठीक है वो अपनी jurisdiction में EDMC की jurisdiction में क्लिनिक खोले हुए है या वहां से service point कर रहे है so they are utilizing the services offered by EDMC like parking है sanitation है so the services वहां पर यूज करते हैं so इन्होंने प्रपोस किया कि इन professionals पर जो वहां पर job कर रहे हैं colonies में उन पर नया tax लगाएंगे उसको professional tax नाम दिया गया और उसमें था कि 100 रुपी पर मंत ऐसे लोगों से जो 5 लाग पर येर से जारे कमा रहे हैं उसके आज पास government ने invest किया expenditure किया जिसकी जैसे metro बना, road बना, public infrastructure पे खर्च हुआ तो उससे आपके area की या property की जो value होती हो बढ़ जाती है so उस पे इन्होंने प्रपोस किया कि हम 15% जो है property tax में increase करेंगे मतलब यह 15% property tax का जो है इसमें फिर प्रडिकल टसल स्टार्ट हो गया आपने एक्यूज कि अब BJP को कि यह tax लगा रहे हैं जनता पर और बोच डाल ला है मतलब और प्रेसर पड़ेगा तो अब BJP को भी election लड़ना होता है EDMC कम तो मिनिस्पेल्टिक election में दोनों लड़ना था तो फिर EDMC ने अपना जो प्रपोजल था दोनों टैक्स हो वो विड्डॉव कर लिया तो मतलब कि अब जो earning increase करने का option था वो भी नहीं चला इसको लेकि economic survey दोहर सत्रकी एक observation है उसमानों ने study में पाया था कि बेंगलोर और जैपूर जैसे शहर जो है वो सिर्फ 5-20% अपना जो पूरा earning है वो property tax है कमा रहे हैं जितना उनका actually potential है उससे 5-20% से वो collect कर रहे हैं अब इसके वजय से आप कम earning करोगे तो आपका expenditure भी कम होगा so economic survey ने कहा कि इसका दो region हो सकता है पहला state है वो taxing power नहीं दे रहे हैं इस local bodies को और दूसरा region यह हो सकता है कि जो urban local bodies है वो खुदी रेज नहीं कर रहे है revenue on their own ठीक है वो खुद से tax नहीं लगाना चाहते है अब जनता पे so जो इसका observation था वो यह था प्रेडिटल region जो है main responsible factor है जिसके विए revenue उनका urb नहीं किया जा रहा है मतलब कि अपनी income नहीं बढ़ा रहा है क्योंकि उनको election लड़ना होता है और election अगर टैक्स अगे तो उनको एटर लगता है election हार जाएंगे so they are not raising the enough taxes revenue अब तीसे solution पर बात आई कि जो तीसा solution था उनको प्रोश किया को फिर judicially divide कर लेंगे बाकी पूरे areas में so यह तीसरा solution उनको सोचा है merge करने का से भी corporation को अब इसके बाद नया टैसल शुरू हो गया है नया टैसल ही है कि central government ने इसको लेके communication बजा कि हम merge करने जा रहे है so आप जो है state election commission को यह कि हम merge करने जा रहे है तीनों corporation को so अब इससे state election commission ने postpone किया election के notification को so अब दिल्ली government एक्यूज कर रही है state election commission या BJP को कि they are afraid of election कि वो election से दढ़ते हैं और election postponed जो है वो violation of constitution है so हम देखते है कि violation है कि constitution का constitution provision यह कहता है कि article 243u है जो duration fix किया पांच साल का so अब पांच साल का मतलब कर आज आज आपकी कोई municipality चुन के आ गई है तो वो पांच साल तक जा सकती है उसके बाद आपको उसके अगले ही दिन बलकी आपकी नई municipality आ जानी चाहिए ठीक है उसके पहले भी आ सकती पर पांच साल से डिले नहीं हो सकता अब इसको लेके जो रिसेंट्री जो थर्ड सॉलुशन हमने देखा था मर्ज करने का उसको लेके सेंट्रल गवर्मन ने अभी नया जो एक बिल है इस सेशन में उन्होंने बुल लाने जा रहे हैं दिल्ली मुनिस्पल कॉर्पेशन एक 2022 इसी एक्ट के थूँगो मर्ज करेंगे तीनों जो मुनिस्पल कॉर्पेशन है उनको ठीक है अब अगर यह वाला बिल पास हो जाता है और इलेक्शन कर लेते हैं तो वह वालेशन नहीं होगा क्योंकि जो अभी जो गौर्मन जो दिल्ली में मुनिस्पल का जो फाइफ यह टर्म है वह अठार मही को एंड होगा अभी देड़ महिने के आसपास टाइम है अगर तभी तक यह एक पास हो जाता है और इलेक्शन करा लेते हैं ठीक है और नया हाउस चुनके आ जाता है अठार मही तक तो जो है यह कॉंस्टिटूशन को वालेशन नहीं होगा और हमने भी देखे हैं कि यह बिल आही रहा है और होफुली अप्रेल के मिड में इलेक्शन जो है वो हो जाने चाहिए अरगर उसे लेट होता है और अठार मही तक नहीं आता है नहीं मुनिस्पैर्टी तो यह बिल भी देखे हैं कॉंस्टिटूशन थैंक यू